हेलो दोस्तों, आज हम लोग सीखेंगे Partnership फंडामेंटल अकाउंट्स में सबसे इम्पोर्टेंट चैप्टर माना जाता है ये, ठीक है। और इसका कवरेज भी लगभग 10 मार्क्स का होता ही है एग्जाम में, ठीक है, कुल मिला के। आओ चेक करते हैं। बेसिक ऑफ Partnership चैप्टर का नाम है, ध्यान से देखना। सबसे पहले हम बात करते हैं Partnership में कवरेज का, ठीक है। तो देखो बेटे, यदि हम कवरेज की बात करें तो इसमें सबसे पहला है थ्योरी ऑफ Partnership, जिसमें हम बेसिक थ्योरी की चर्चा करेंगे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आता है preparation of profit and loss appropriation account, मतलब हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कैसे बनाते हैं। ये तो हमने ट्रे-, अ, जब trading profit and loss final account सीखा था ना हमने, अ, 11th में। अब उसके बाद एक स्टेप आगे बढ़ के हमें सीखना है profit and loss appropriation account कैसे बनाते हैं, ये क्या होता है, कैसे होता है, आगे हम चेक करेंगे। पहले हम अपनी सब्जेक्ट की, सॉरी चैप्टर की पूरी कवरेज देख लेते हैं कि क्या क्या है, ठीक है। आओ, इसके बाद फिर आपको बनाना है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, फिर आपको बनाना है पास्ट एडजस्टमेंट्स, यानी ये फाइनल अकाउंट बनाने के बाद प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन बनेगा, फिर पार्टनर्स कैपिटल बनेगा। इसके बाद यदि कुछ गलतियाँ पता चलती हैं तो उस गलतियों को हम एडजस्ट करते हैं, इसलिए इसका नाम पड़ा पास्ट एडजस्टमेंट्स। कभी-कभी हम अपने मैनेजर को भी अपना पार्टनर बना लेते हैं, तो पार्टनर बनते ही उसकी क्या अकाउंटिंग ट्रीटमेंट होती है उसकी भी हमें डिस्कशन करना है। और फिर यदि किसी पार्टनर को हम अपने यहाँ एडमिट कराते हैं तो उसको कुछ गारंटी प्रॉफिट हमें देनी पड़ती है, तो वो क्या होगी, कैसे होगी, हमें ये चेक करना है, ठीक है। तो ये थी हमारी कवरेज, ठीक है बेटे। अब सवाल ये उठता है, ध्यान से सुनना, सवाल ये उठता है कि यदि हम 11th की बात करें तो 11th में हमने क्या सीखा? तो 11th में सर हमने सीखा कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कैसे बनाते हैं, ट्रेडिंग अकाउंट कैसे बनाते हैं, ठीक है, बैलेंस शीट कैसे बनाते हैं, यही सीखा था ना, जिसको हमने पूरा नाम दिया था फाइनल अकाउंट, ठीक। अब जरा समझो चीजों को, जो हमने एक बिजनेस स्टार्ट किया था और उस बिजनेस को, बिजनेस का रिकॉर्डिंग, क्लासिफिकेशन, फिर समराइजिंग, फिर फाइनल अकाउंट जिसमें ट्रेडिंग पीएल बैलेंस शीट हमने बनाना सीखा था, ये बेसिकली बिजनेस किसका था? तो ये बिजनेस किसी एक पर्सन का था जिसको हमने नाम दिया था सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस।
यानी एलेवेंथ में ध्यान से सुनना, एक बिजनेस की ट्रांजैक्शंस की कैसे रिकॉर्डिंग होती है, ट्रांजैक्शंस क्या होता है, वो सारी फॉर्मेलिटीज हमने सीखा, उसकी कैसे अकाउंटिंग होती है, वो सारी चीजें हमने सीख लिया। क्लियर है? अब ट्वेल्थ में हमें क्या सीखना है, तो ध्यान से सुनना, बेसिक जो आपने सीखा बिजनेस के ट्रांजैक्शंस की रिकॉर्डिंग, ये आप अकाउंटिंग की दुनिया में कहीं भी चले जाओ रिकॉर्डिंग यही होगी, ठीक है। अब दिक्कत कहाँ आती है जरा समझना। पहले आपने जिस बिजनेस की रिकॉर्डिंग की थी वो बिजनेस बेटे सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस था, यानी ऐसा बिजनेस जिसका मालिक एक था। क्लियर है? अब जो आप सीखने जा रहे हो, अब जो आप सीखने जा रहे हो वो क्या है जरा समझना। देखो समझना, मैं आपके दिमाग में एक फ्रेमवर्क, एक माहौल बना के डाल रहा हूं कि ये आखिर क्यों पढ़ने जा रहे हैं और जो पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम क्यों ऐसा पड़ा, जिसको हम लोग आगे बोलेंगे पार्टनरशिप। ठीक है, ध्यान से सुनना और समझने की कोशिश करना। ठीक है, देखो आप जब अकेला एक इंसान बिजनेस स्टार्ट करता है, ठीक है, तो उसके पास बहुत सारी लिमिटेशंस भी होती है। सबसे पहले लिमिटेशंस कैपिटल की, उसके पास ढेर सारा पैसा नहीं होता, प्लस उसके पास ढेर सारा मैन पावर भी नहीं होता, जो मैनेजमेंट में हिस्सा, एम्प्लॉय बनने के लिए तो सब तैयार होते हैं, बट मैनेजरियल पावर उसके पास कम होता है। ठीक है, तो इन सब चीज़ों को, तो इन सब चीज़ों को वो कैसे मैनेज करे, ठीक है, कैसे ठीक करे, तो ध्यान से देखना बेटे। अब इसके लिए हमारे पास यदि पैसे की कमी है तो कई सारी चीज़ें हैं, हम सर हो सकता है हम अपना क्या करें, लोन ले लें। लोन लोगे तो एक प्रॉब्लम आ जाएगी, बताओ किस चीज़ की, किस चीज़ की प्रॉब्लम आएगी बेटे? जैसे ही आप लोन लेते हो आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा, चाहे आपका बिजनेस प्रॉफिट कमाए या फिर ना कमाए। समझ में आ रही बात? यदि ये प्रॉब्लम था, ठीक है, यदि ये प्रॉब्लम था तो इससे बचने के लिए क्या कोई ऐसा हो सकता है कि क्यों ना हम अपनी ओनरशिप में, ध्यान से सुनना, पहले सोल प्रोप्राइटरशिप था तो एक बंदा ओनर था, अब मैं क्या कर रहा हूं कि अपनी ओनरशिप को ही कई लोगों में बांट देता हूं। ठीक है, यानी पहले एक बंदा मिलकर बिजनेस करता था, अब एक से ज्यादा लोग मिलकर बिजनेस कर रहे हैं, एक से ज्यादा लोग मिल गए। अब एक से ज्यादा लोग मिलेंगे तो क्या होगा, आप सोचो जरा, एक बंदा जब बिजनेस करता था, एक मालिक था, तो वो जो पैसा लगाता था उसका नाम क्या रखते थे, कैपिटल। अब जब एक से ज्यादा लोग होंगे तो उसका नाम क्या रखोगे, कैपिटल। बट अभी एक से ज्यादा लोग कैपिटल देंगे तो जरा सोचो, यदि एक बंदा कम कैपिटल पहले देता था, अब द-, दो लोग, तीन लोग, चार लोग, पांच लोग मिलकर यदि करेंगे बिजनेस तो बताओ कैपिटल की जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो जाएगी। प्लस जो ये ओनर है कई चीजों में ये एक्सपर्ट होंगे, सबके अपने अपने एक्सपर्ट एरियाज होंगे, बोलो। तो ये ओनर उस बिजनेस में जब एक साथ इकट्ठा होंगे तो कई इंटेलेक्चुअल माइंड एक साथ जब काम करेंगे तो बताओ उसका इंपैक्ट बढ़ेगा, उससे ग्रोथ भी होगा। हाँ, बट एक प्रॉब्लम भी है, जरा सोचो ध्यान से। क्या जब एक से ज़्यादा लोग मिलके कोई बिजनेस करते हैं, कैपिटल आ गया, इसकी पॉजिटिव साइड है तो इसकी कुछ नेगेटिव साइड भी है। सुनो साथ ध्यान से, क्या पॉजिटिव साइड ये है कि सर बिजनेस में कैपिटल की कमी खत्म हो गई, ओनरशिप डिस्ट्रीब्यूट हुआ, तो हमारे पास कई मैनेजरियल पर्सन भी आ गए जो चीज़ों को मैनेज करने लगे। इससे क्या होगा, हमारा बिजनेस एक्सपेंड होगा, एक्सपेंशन होगा उसका, बहुत बड़े लेवल पे जाएगा, लोग अच्छे से काम करेंगे तो और हमारा बिजनेस का ग्रोथ बढ़ेगा। बोलो, ठीक है, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। सर इसमें निगेटिव क्या है? हम्म, जरा सोचना ध्यान से। जब कई लोग मिलके काम करते हैं तो बताओ क्या उनके बीच मतभेद, डिस्प्यूट होने के चांसेस है या नहीं है? यदि बेटे डिस्प्यूट होने के चांसेस है तो उस डिस्प्यूट को कैसे रिजॉल्व किया जाए, समझना ध्यान से। और यदि इसको रिजॉल्व नहीं किया जाए तो जरा सोचो, Partnership मतलब ऐसे नाम ना लो अभी, तो मैं ये कहूं कि यदि कई लोग मिलके बिजनेस कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है उसमें कहीं ना कहीं देश की इकोनॉमी में भी उनका कंट्रीब्यूशन अच्छा खासा है। बोलो, अब यदि इकोनॉमी में उनका कंट्रीब्यूशन है और यदि उस बिजनेस में डिस्प्यूट हुआ, यदि बिजनेस में डिस्प्यूट हुआ और मैनेजमेंट में यदि झगड़ा हो गया, किसी भी बात पे मतभेद हुआ और अचानक वो बिजनेस ठप हो गया या किसी ने एक दूसरे को डिच कर दिया, समझ में आ रही है बात, और वो बिजनेस खत्म हो गया, तो बेटे उसमें कई लोगों का पैसा फंसा, कई लोग टेंशन में रहेंगे, प्लस सबसे बड़ा नुकसान इकोनॉमिकली भी तो होगा, जो देश में कंट्रीब्यूशन जा रहा था इकोनॉमी का वो खत्म हो जाएगा, कई लोगों का रोजगार छिन जाएगा, कई एम्प्लॉय रोड पे आ जाएंगे। यह प्रॉब्लम है या नहीं है? और ये एक मेजर प्रॉब्लम है। अच्छा, एक और बात, यदि हम ट्रू इंडियन हैं तो जरा सोचो, यदि किसी बिजनेस में एक बार हम धोखा खा जाते हैं तो दोबारा हम फिर उस तरह के बिजनेस में हाथ लगाना भी नहीं चाहते हैं। और घर वाले भी मना करते हैं कि भाई एक बार उससे Partnership बिजनेस किया था या उसके साथ काम किया था, अब बिल्कुल नहीं, अब तो हम अलाउ नहीं करेंगे। पॉसिबल है? मानते हो? हाँ। तो देखो, एक से ज़्यादा लोग मिले अच्छी बात है, बिजनेस होनी चाहिए, कई लोग मिलके होनी चाहिए, बट इसमें डिस्प्यूट ना हो। इससे बचने के लिए बेटे हमारे देश में एक कानून बना, उस कानून का नाम था इंडियन Partnership एक्ट 1932। आराम से देखना, ठीक है।
इंडियन Partnership एक्ट बना कि यदि एक से ज्यादा लोग मिलकर बिजनेस करते हैं तो उन बिजनेस को कैसे चलाया जाए, उस बिजनेस को किस तरह से ज-, अ, चलाया जाए, उस बिजनेस में यदि कोई डिस्प्यूट्स हो तो उस डिस्प्यूट्स को किस तरह से मैनेज किया जाए, ये सारी बातें एक कानून में रखा गया और उस कानून का नाम रखा गया बेटे इंडियन Partnership एक्ट 1932। तो अब यदि कोई एक्ट बनता है तो सबसे पहले उस एक्ट में जो वो नाम से जाना जाता है उसका डेफिनेशन दिया जाता है। तो सबसे पहले बेटे बताया गया आपको कि Partnership क्या है। तो ध्यान से सुनना, Partnership section 4 of the Indian Partnership Act में लिखा हुआ है कि Partnership is the relation between person who have agreed to share the profit of business carried on by all or any of them acting for all. इतनी लंबी चौड़ी डेफिनेशन है, अब इसको हमें समझना है, ध्यान से देखना बेटे। Partnership सबसे पहले उसने क्या बताया कि एक रिलेशन है। क्या है? रिलेशन है, ठीक है। मतलब आप किसी अननोन लोगों से मिलके बिजनेस नहीं कर सकते, उन लोगों, अननोन लोगों के साथ जिससे आप Partnership बिजनेस कर रहे हो, जिस, जिसको अपना ओनरशिप दे रहे हो, स्टेक दे रहे हो, वो आपका जानकार वाला होना चाहिए, ठीक है। तो कहता है कि रिलेशन है बिटवीन पर्सन्स, ठीक है। अब ये पर्सन्स क्या होते हैं आगे चेक करेंगे। Who have, Jin person के बीच में ये रिलेशन है उनके बीच में एक एग्रीमेंट है। क्या बेटे? एग्रीमेंट है। एग्रीमेंट किस बात का है कि भैया हम प्रॉफिट शेयर करेंगे। अब प्रॉफिट कहां से आएगा? तो बिजनेस से आएगा। बिजनेस कौन करेगा? तो कहता है बिजनेस या तो सभी मिलके कर लो, कैरिड ऑन बाई ऑल, यानी जितने पार्टनर है सभी मिलके कर लो, या और any of them acting for all, यानी सब में से कोई एक भी कर लो तो भी चलेगा, हम मान लेंगे कि हाँ ये Partnership बिजनेस है। तो बताओ क्या सीखा आपने कि Partnership एक्ट 1932 में सेक्शन 4 में ये बात लिखा है कि Partnership कुछ भी नहीं है, Partnership एक रिलेशन है दो या दो से ज्यादा पर्सन के बीच में, जिसमें एक एग्रीमेंट भी होता है कि वो अपना प्रॉफिट शेयर करेंगे, वो जो बिजनेस करेंगे, और वो बिजनेस या तो सभी मिलके करे या उनमें से कोई एक करे, कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे ध्यान से देखना, मैं आपको दिखाता हूं, ए बी सी डी।
ये चार पार्टनर है, ध्यान से देखना बेटे, ये चार लोग हैं। अब ये चारों मिलके बिजनेस करें, ध्यान से देखना, either A B C and D are carry business, ये सारे मिलके करें तब भी हम मानेंगे कि हाँ भाई ये Partnership Business है। या एनी ऑफ देम, मतलब इन सबके बिहाफ में सिर्फ एक काम करें तब भी हम मानेंगे कि ये Partnership Business है। क्लियर है? कोई कष्ट है नहीं। तो अभी आपने क्या सीखा बेटे? Partnership होता क्या है, क्या सीखा? Partnership होता क्या है, आराम से देख लो। अब अगली बात, सर हमें कैसे पता चलेगा कि ये Partnership है? ठीक है, एलिमेंट्स क्या है, आराम से देखना। कहते हैं देखो, there could be two और मोर पर्सन, ध्यान से देखना बेटे, एक Partnership Business में दो या दो से ज्यादा व्यक्ति हो सकते हैं। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी Partnership में मिनिमम कम से कम कितने व्यक्ति होने चाहिए बेटे? टू। और मैक्सिमम कितने होंगे? मैक्सिमम देखो फिफ्टी है। अच्छा, ये जो फिफ्टी है Partnership में मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर कितने? फिफ्टी। बट ये लिखा कहाँ है? ये लिखा है कंपनीज एक्ट फोर सिक्सटी फोर के सेक्शन में। ध्यान से देखना, कंपनीज एक्ट टू थाउजेंड थर्टीन में सेक्शन फोर सिक्सटी फोर में लिखा है कि मैक्सिमम नंबर कहाँ है, सॉरी कितने हो सकते हैं, फिफ्टी। यानी आपको ये ध्यान रखना है, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपके सामने आता है कि बताओ maximum number of partners in a Partnership कितने हो सकते हैं, फिफ्टी। बट ये बात कहाँ लिखा है, तो कभी गलती से मत कह देना कि Partnership Act में लिखा है। ये Partnership Act में नहीं लिखा है, ये कहाँ लिखा है? कंपनीज एक्ट में। अगली बात, there must be an agreement between the partners to share the profit of the business. अब जो ये पार्टनर है ना, उन लोगों के बीच में एक एग्रीमेंट होना चाहिए। और बेटे यहां देखो, ध्यान से समझना, ये एग्रीमेंट क्या होता है, कैसा होता है, ये आगे हम चर्चा करेंगे। यानी यदि पहली फीचर्स की बात करें तो पहला क्या होगा, कैसे पता चलेगा कि ये Partnership है, तो दो या उससे ज्यादा लोग हो सकते हैं, मैक्सिमम कितना हो सकते हैं, पचास, उससे ज्यादा नहीं हो सकते। हो गए तो क्या, तो यदि पचास से ज्यादा हो गए तो बेटे वो इलीगल एसोसिएशन मान लिया जाता है, यानी वो कोई बिजनेस फॉर्म नहीं है। ठीक है, समझ में आ गई बात? हम्म, तो आपको यदि Partnership Business करना है तो पचास से ऊपर यदि गए तो आपको फिर या तो कंपनी में कन्वर्ट कर लो अपने आप को, या फिर यदि नहीं करे तो आपको इलीगल एसोसिएशन मान लिया जाएगा। ठीक है, अच्छा, इसके बाद आप लोगों के बीच में एग्रीमेंट होना चाहिए। ठीक है, जो आप बिजनेस कर रहे हो वो बिजनेस मस्ट बी लीगल होना चाहिए। जो बिजनेस कैसा होना चाहिए बेटे? लीगल। अगली बात, business must be carried on by all और any of them acting for all. या तो वो बिजनेस सबके द्वारा मिलकर चलाया जाए या सबके बिहाफ में कोई एक भी चलाए तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये जो बिजनेस है ये सारा गवर्न किसके द्वारा होगा बेटे? इंडियन Partnership एक्ट 1932 में। कोई कष्ट है यहाँ तक? इसको हम फीचर्स ऑफ Partnership बोलते हैं। कुछ लोग बोलते हैं कि बताओ एलिमेंट्स क्या है, कैसे पता चलेगा कि Partnership बिजनेस है। एक और बात, एक और बात ध्यान रखना, वो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट बात है, वो क्या है कि जो ये Partnership का बिजनेस है ना, इस बिजनेस का नाम देख के आपको कैसे पता चलेगा? तो वहाँ लिखा होगा राम श्याम एंड कंपनी या राम श्याम एंड एसोसिएट्स, ऐसे लिख-, शब्द यदि लिखे तो ये इसका मतलब ये Partnership का बिजनेस है। क्लियर है? आओ नेक्स्ट बात करते हैं नेचर ऑफ Partnership। सर इस Partnership का नेचर कैसा होता है? तो देखो ध्यान से, यदि हम नेचर की बात करें तो इस नेचर को हमने दो पार्ट में बांट रखा है। पहला part legal point of view, ठीक है, लॉ के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे तो Partnership का नेचर कुछ और होगा और अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे तो Partnership का नेचर कुछ और होगा। यानी जब भी कोई आपसे पूछे कि नेचर क्या है Partnership का, तो आपको यहाँ डिसाइड करना पड़ेगा कि किस पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जा रहा है, लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से या अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से। यदि लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से बोलोगे तो ध्यान से देखना, कहता है कि लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से Partnership और पार्टनर दोनों एक दूसरे से सेपरेट नहीं है, वो लीगल एंटिटी नहीं माने जाते, क्योंकि एक Partnership बिजनेस में पार्टनर की जो लायबिलिटी होती है वो अनलिमिटेड होती है। क्लियर है बेटे? तो वो सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं है। लेकिन यदि आप अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे तो बेटे ये सेपरेट लीगल एंटिटी है, यानी if you want to do accounting then for the purpose of accounting you have to assume कि पार्टनर और firm both are separate to each other. Business entity concept बचपन में याद है पढ़ाया था कि जैसे ही एक बंदा बिजनेस स्टार्ट किया, बिजनेस स्टार्ट करते ही ओनर और बिजनेस दोनों एक दूसरे से अलग माने जाते हैं। यदि ऐसा नहीं मानते हो तो बताओ क्या होगा, आप अकाउंटिंग नहीं कर पाओगे। क्लियर है? और यदि आपको अकाउंटिंग करनी है तो आपको मानना पड़ेगा कि पार्टनर और फर्म दोनों एक दूसरे से अलग है। बोलो यहाँ तक क्लियर है? नेचर समझ में आ गया? नोट करते रहना। खास बात समझ लो, यदि ये क्लास देख रहे हो तो जितने बच्चे देख रहे हो कॉपी लेके आराम से बैठो इज्जत से और सारी बातें नोट करते रहना, ठीक है। जहाँ दिक्कत लगे वहाँ पॉज कर लेना, नोट कर लेना, इसके बाद आगे बढ़ना, ठीक है। और कोई भी डाउट हो तो आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, मैं वीडियो कॉल से या जैसे भी हो कॉन्फ्रेंसिंग करके, ठीक है, आपको मैं वो डाउट्स क्लियर करा दूँगा, ठीक। अब बात करते हैं कि सर पार्टनर किसे कहते हैं। तो ध्यान से देखना, कहता person who have enter into Partnership with one another are individually called partner.
Person who have enter into partnership, ध्यान से सुनना, मतलब जो बंदा Partnership बिजनेस में इंटर्ड हुआ है तो उस इंडिविजुअल को हम उस बिजनेस का क्या बोलते हैं बेटे? पार्टनर। तो फिर फर्म क्या होगा? कहता person who have enter into partner with one another are collectively called firm. यानी जो बंदा Partnership के बिजनेस में एंटर्ड हुआ है, यदि वो इंडिविजुअली देखा जाए तो वो क्या है? पार्टनर है, लेकिन यदि सबको जोड़ दिया जाए तो वो क्या बन जाएगा? फर्म। सर इसको अच्छे से समझाओ तो देखो ध्यान से, the name under which the firm business is carried on is called firm name. ये तीन चीजें समझो। पार्टनर क्या है? वो बंदा जो Partnership बिजनेस में इन्वॉल्व हुआ, एंटर्ड हुआ, तो इंडिविजुअली उसको क्या बोलेंगे? पार्टनर। और कलेक्टिवली क्या बोलेंगे? फर्म। और जिस नाम से बिजनेस कैरी ऑन हो रहा है उसको क्या बोलेंगे? Firm name. इसको थोड़ा ऐसे समझते हैं, ए बी सी, ये तीन पार्टनर है हमारे पास। अब ध्यान से देखना, ए बी सी, तो ए क्या है बेटे? पार्टनर। बी क्या है? पार्टनर। सी क्या है? पार्टनर। समझ में आ रहा है? लेकिन कलेक्टिवली कॉल्ड फर्म, यानी A B C and company यदि दिखा तो वो क्या बन जाएगा? Firm. A B C and company क्या बन जाएगा? फर्म। यानी ए बी सी तीनों मिलके क्या है बेटे? फर्म है। क्लियर है? देखो A B C and company ये क्या बन गया? फर्म नेम। समझ में आ गई बात? कोई कष्ट है तो बताओ, जहां ना समझ में आए पीछे रिमाइंड करके एक बार फिर से देख लेना, फिर भी कोई डाउट रह जाए, कोई बात रह जाए तो आगे चलना। देखो बेटे, यदि आपको ये थ्योरेटिकली बातें अच्छे से समझ में आ जाएंगी तो फिर इसकी सारी चीज़ें आपको कॉन्सेप्चुअली क्लियर हो जाएंगी, और यदि इसमें दिक्कत रहा तो फिर आपको आगे फिर दिक्कत आएंगी, इसलिए ध्यान ध्यान से एक एक चीज़ समझना। तो बताओ, अभी हमने Partnership का डेफिनेशन समझा, Partnership के फीचर्स एलिमेंट समझा कि हमें कैसे पता चलेगा कि ये Partnership बिजनेस है। दूसरी बात Partnership का नेचर समझा, और फिर पार्टनर क्या होता है, फर्म क्या होता है और फर्म नेम क्या होता है, ये सारी बातें हमने समझ ली। ठीक, अब Partnership डीड क्या होता है, तो ध्यान से सुनना। आपको याद है सबसे पहले हमने सीखा था कि डेफिनेशन में कि Partnership एक रिलेशन है दो या दो से ज्यादा व्यक्तियों में, जिनमें एक एग्रीमेंट होगा। क्या होगा बेटे? एग्रीमेंट। यदि एग्रीमेंट नहीं हुआ तो दिक्कत हो जाएगी। तो ध्यान से देखना बेटे, वही एग्रीमेंट ना बेटा जी, वही एग्रीमेंट बाद में क्या बन जाता है? Partnership deed. अब ये कैसे बनता है ध्यान से देखना। कहता है partnership deed is the document which contain terms and conditions of partnership agreement. मतलब Partnership कैसे चलेगा फ्यूचर में, यदि कोई डिस्प्यूट हुआ तो उसका निदान क्या है, उसको कैसे सॉर्ट आउट किया जाएगा, वो सारी जितने भी टर्म्स और कंडीशंस हैं वो सारी चीजें एक डॉक्यूमेंट में लिखा जाता है, जिसको हम लोग एग्रीमेंट बोलते हैं। और यही एग्रीमेंट बाद में एक पॉपुलर नाम से जाना जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं बेटे? Partnership deed.
कहता है Partnership deed may be oral और रिटन। ये रिटन में भी हो सकता है और ओरल में भी हो सकता है। याद रखना, एक्ट में यानी Partnership एक्ट में कहीं नहीं लिखा कि ये Partnership डीड ओरल होना चाहिए या रिटन होना चाहिए, ठीक है। ये ओरल भी हो सकता है, रिटन भी हो सकता है। लेकिन आप जरा सोच के देखो, समझदार हो, यदि आपको कोई एग्रीमेंट बनानी है तो आप कैसे बनाओगे, ओरली बनाओगे या रिटन बनाओगे? जाहिर सी बात है हम रिटन बनाएंगे। क्यों रिटन क्यों? क्योंकि यदि फ्यूचर में डिस्प्यूट हुआ, ध्यान से देखना, written agreement is prepared to avoid disputes. यदि फ्यूचर में कोई डिस्प्यूट हुआ तो फिर यदि ओरल हुआ तो क्या होगा, कैसे साबित करोगे कि हाँ तुमने जो बोला वो सही बोला? तो फिर क्या होगा, मैं अपनी बीवी की कसम खाता हूँ, वो उसकी बीवी की कसम खाएगा, और इस कसम वादों पे तो फिर पता ही नहीं चलेगा ना कौन झूठ बोल रहा है कौन सच बोल रहा है। और बीवी की कसम तो लोग यूं ही खा जाते हैं, है ना? समझ में आ रही है बात? हाँ, तो इसलिए बेटे ध्यान से देखना, written agreement is prepared to avoid disputes. अच्छा, अब ध्यान सुनना, क्या रिटन में ही डीड बने ये कंपलसरी है? एक्ट में लिखा है ना जी ना, वो नहीं है। लेकिन हाँ, हम ये अपने फायदे के लिए बनाते हैं कि ताकि कोई डिस्प्यूट हो तो हम तुरंत उनको दिखा दें कि भैया देख ले हमारी तुम्हारी एग्रीमेंट ये हुई है। It must be duly signed by the partner. अब जरा सोचो, एग्रीमेंट बना और जिस पार्टनर के साथ एग्रीमेंट करवाए हो उसने साइन ही नहीं किया तो कहेगा कि हमने तो, हमें तो पढ़ा ही नहीं, हमें तो पता ही नहीं है, हम तो जानते ही नहीं है। तो इसलिए बेटे एग्रीमेंट साइन भी होना चाहिए। क्लियर है? अब कुछ नालायक ये कहेंगे कि सर मैं अनपढ़ हूँ, मैं साइन नहीं करता, तो नालायक को वो अपना ठप्पा लगा देगा, ठीक है, और वो पढ़ के सुनेगा दूसरे से, ठीक है, जिस पे उसको भरोसा उसको बुलाया जाएगा, उसको सारी डीड पढ़ाई जाएगी, वो सुनेगा और फिर अपना ठप्पा लगा देगा। चले आगे। हम्म, तो अब हमने डीड समझ लिया। अब ध्यान से सुनना, कहता है डीड का कंटेंट क्या होता है, इसमें क्या-क्या चीजें लिखी होती है, जरा सोचो। स्टार्ट करो भैया, Partnership बिजनेस कर रहे हो तो आपके क्या-क्या कंटेंट होनी चाहिए। तो सबसे पहले देखो, name and address of firm and all partners. इसका मतलब क्या होगा, ध्यान से सुनना, फर्म का नाम, उसका एड्रेस, फर्म में जितने पार्टनर हैं उनका नाम और एड्रेस, ये डीड में लिखा रहेगा, ठीक। बिजनेस का नेचर क्या होगा, किस तरह का बिजनेस करो, कि ऐसा तो नहीं कि Partnership का बिजनेस कर रहे हो और सारे पार्टनर मिलके स्मगलिंग का धंधा करना शुरू कर दिया, तो बताओ सरकार इसको कहेगी कि आप अलाउ करो, बहुत बढ़िया बिजनेस है इसमें, तो नहीं, ठीक है, ऐसा बिजनेस नहीं। तो आपको नेचर भी डिस्क्लोज करना पड़ेगा कि आप किस तरह का बिजनेस कर रहे हो, प्लस प्लेस कहाँ कर रहे हो, वो जगह कहाँ है, कहाँ से कर रहे हो, ठीक है। अच्छा, Partnership बिजनेस कभी कभी किसी खास पीरियड के लिए भी किया जाता है, किसी खास काम के लिए किया जाता है, ठीक है। जैसे मान लो कोई ब्रिज बनाना है तो हमें पता है कि पाँच साल में ये ब्रिज कंप्लीट हो जाएगा, तो पाँच साल के लिए ये वो Partnership किया, ठीक है। कुछ कॉन्ट्रैक्टर मिलके पाँच साल के लिए Partnership के बिजनेस किए, तो भाई वो पाँच साल के लिए यदि ड्यूरेशन है पाँच साल का, तो आपको उसमें डीड में डिस्क्लोज करना पड़ेगा कि ये इतने साल का ही बना है, इसके बाद वो ऑटोमेटिक खत्म हो जाएगा, डिसॉल्व हो जाएगा। Rules regarding operation of bank account. भाई अब जरा सोचो, सारे पैसे पार्टनर पैसे देंगे, सबसे ज़्यादा सेंसिटिव मामला तो यही है। तो कहता है कि बताओ क्या रूल्स है, बैंक अकाउंट कैसे ऑपरेशन होगा, उसको कौन हैंडल करेगा, वो सारी बातें उसमें लिखी रहेंगी। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या होगा, ठीक है, जितने पार्टनर हैं उनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या होगी, किस बेसिस पे बटेगा, वो सारी बातें मेंशन होगा। कहता है कि जिस पार्टनर ने कैपिटल दिया या जिस पार्टनर ने पैसा निकाला, पर्सनल यूज के लिए पैसा जब निकालते हो बिजनेस से तो उसको ड्राइंग बोलते हैं। या यदि पार्टनर ने लोन दिया या पार्टनर ने लोन लिया तो क्या उस पर इंटरेस्ट लगेगा, इंटरेस्ट लगेगा तो उसका क्या रेट होना चाहिए, कितने किस तरह से लगना चाहिए, वो सारी बातें इसमें लिखी होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट कहता है कि सैलरी कमीशन, यदि पार्टनर किसी पार्टनर को सैलरी या कमीशन मिल रहा है उसके एक्स्ट्रा काम के लिए, ठीक है, तो वो भी आपको डिस्कस करना पड़ेगा। Rules followed in case of admission, retirement, death of partner. यदि किसी नए पार्टनर को, मान लो तीन पार्टनर मिलकर काम कर रहे हो, अब चौथा पार्टनर की जरूरत है, पांचवा पार्टनर की जरूरत है, तो एडमिशन के केस में कैसे हैंडल किया जाएगा, वो अकाउंटिंग कैसे सेटलमेंट होगी। यदि एक बूढ़ा हो गया, रिटायर होना चाहता है कि भाई अब मेरे से बिजनेस नहीं हो रही है, अब मैं घर पे जाके रामायण देखूंगा, सत्संग सुनूंगा, मतलब जंगल में जा रहा हूँ, तपस्या करूंगा, अब अपने जीवन को वो करते हैं ना, साधु संत बन जाऊंगा, जो भी। तो यदि इस तरह से रिटायर होना चाहते हैं तो क्या, और कोई बंदा यदि निकल लिया ऊपर की ओर, डेथ हो गई उसकी, तो उस सिचुएशन में कैसे अकाउंटिंग सेटलमेंट होगी, वो सारे रूल्स लिखी होगी। फिर बिजनेस कंप्लीट हो रहा है, फर्म डिसॉल्व हो रही है, तो डिसोल्यूशन के केस में कैसे सेटलमेंट होगा, वो सारी बातें लिखी होगी। फिर यदि कोई डिस्प्यूट हुआ तो उसको सेटल करने के क्या मेथड हैं, वो सारी बातें डीड में लिखी होगी। कहता है सर इस डीड को बनाने का क्या फ़ायदा है, इंपॉर्टेंस क्या है, तो बच्चे देखो ध्यान से। कहता है it governs the right and duties and liabilities of इस पार्टनर। मतलब एक पार्टनर का इस फर्म में क्या अधिकार है, क्या उसकी ड्यूटी है और क्या उसका दायित्व है, ठीक है, ये सारी बातें उस पर लिखी होती है। इससे क्या होता है कि जब कोई चीज़ रिटर्न में होता है तो किसी किसी को ये नहीं, मतलब बाद में ब्लेम इधर से उधर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि हाँ मेरा काम नहीं था, ये तुम्हारा काम था, या मैंने सोचा तुम कर लोगे, तुमने सोचा वो कर लेगा, ऐसा नहीं चलेगा भाई, सबको अपना अपना काम करना पड़ेगा, ठीक है, ये सब कुछ लिखा होता है। If any dispute arise in future among the partners are settled on the basis of deed. और यदि फ्यूचर में कोई बात हुआ, कोई डिस्प्यूट हुआ, तो टेंशन क्या है, हम डीड को देखेंगे और उसके अकॉर्डिंग उसकी सेटलमेंट कर लेंगे। एक खास बात नोट, कहता है Partnership deed may be written और इन ओरल। आपको पहले ही बताया था कि डीड ओरल भी हो सकता है और रिटन भी हो सकता है। It may be possible that partnership is not exist, then provision of Partnership Act applies as follow. ध्यान से सुनना, ये भी हो सकता है, यहाँ पे थोड़ा सा मिस हो गया बेटे, Partnership डीड है, ये जो है ना partnership, possible that partnership deed है, Partnership deed is not exist, ठीक है, Partnership deed is not exist, then provision of Partnership Act applies. यानी ध्यान से सुनना, यदि आपने बिजनेस तो किया, Partnership के बिजनेस कर लिया, बट आपने वो एग्रीमेंट नहीं बनाई, वो डीड नहीं बनाई और आप Partnership चला रहे हो, तो क्या होगा, डिस्प्यूट होगा। तो डिस्प्यूट मैक्सिमम जो होती है ना, वो क्यों होती है पहले ये सोचा गया, और इसके बाद एक, एक चार्ट बता दिया गया Partnership Act में कि यदि कोई डिस्प्यूट हुआ और डीड में ये बातें नहीं हैं तो आप अपने आप ये फैसला कर लेना। जैसे फॉर एग्जाम्पल देखो ध्यान से, पहला कहता है इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स कैपिटल। यदि किसी पार्टनर ने कैपिटल दिया और वो इंटरेस्ट डिमांड कर रहा है, डीड में यदि है तब तो ठीक है, उसके अकॉर्डिंग, नहीं है तो not allowed. Salary to partner not allowed. Interest on partners loan, यदि पार्टनर ने कोई लोन दिया तो उस पर इंटरेस्ट कितना, कहता है सिक्स परसेंट पर एनम। याद रखना सिक्स परसेंट पर एनम, इससे ज्यादा अलाउड नहीं है। हाँ, यदि डीड में है तो आप उसके अकॉर्डिंग। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या होगा बेटा, इक्वल। डीड में चाहे कुछ भी लिखा हो, सॉरी डीड नहीं है तो आप कुछ भी चिल्लाओ, ठीक है। कभी कभी क्वेश्चन आता है कि एक पार्टनर ने एक लाख रुपए कैपिटल दिया, एक पार्टनर ने एक लाख रुपए कैपिटल दिया, दूसरे ने कुछ भी नहीं दिया या कम पैसा दिया, तो क्या उसको प्रॉफिट में हिस्सा मिलेगा? यस मिलेगा। कितना? इक्वली। जो यदि डीड नहीं है तो equally. Interest on partners drawing, partner ने यदि ड्राइंग किया तो क्या उसको इंटरेस्ट मिलेगा? कहता है नहीं, वो भी नहीं मिलेगा। क्या ध्यान से देखना बेटे, ये आपके पास पाँच आइटम है, पार्टनर्स को कैपिटल नहीं मिलेगा, सैलरी नहीं मिलेगा। अच्छा, सैलरी टू पार्टनर के आगे एक चीज और लिख लेना, वो मैं बता रहा हूं क्या, यहाँ पे ना बेटे, अ, सैलरी के बाद यहाँ पे ना कमीशन, ये हाथ से लिखना पड़ रहा है, कमीशन, ठीक है। तो आपको ये भी ध्यान रखना है, सैलरी या कमीशन पार्टनर को नहीं मिलेगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं मिलेगा, interest on loan, interest on partners loan ये मिलेगा सिक्स परसेंट, और प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या होगा, इक्वली। बोलो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब कहता है कि यदि किसी माइनर को हमें पार्टनर में, मतलब पार्टनरशिप बिजनेस में एडमिट कराना है, माइनर समझते हो वो बंदा जिसकी एज 18 साल से कम है, यदि मुझे माइनर को एडमिट कराना है तो क्या मैं एग्री मतलब अपना पार्टनर बना सकता हूँ माइनर को? कहता ध्यान से सुनना, पहले जवाब नो, माइनर Partnership एक्ट में पार्टनर नहीं बन सकता। लेकिन यदि ऑल पार्टनर, आराम से देखना, इफ ऑल पार्टनर एग्री, सारे पार्टनर एग्री हो तो minor may be admitted for the benefit of partnership. अब यहाँ समझो, कहता है कि माइनर पार्टनरशिप में मतलब पार्टनर बन सकता है यदि सारे पार्टनर एग्री हो तो, और दूसरी बात सिर्फ बेनिफिट में हिस्सेदारी होगी, यानी यदि पार्टनरशिप में कल को लॉस हो गया तो उस लॉस में माइनर शेयर नहीं करेगा और प्रॉफिट में वो शेयर लेगा। क्लियर है? दूसरी बात, a par-, a person may be admitted as a partner either with consent of all the existing partner or in accordance with the express agreement among the partners. ये क्या है, ये लाइन ध्यान से सुनना। यदि कोई पार्टनर एडमिट होना चाहता है, ठीक है, मान लो ए बी सी डी चार पार्टनर है, एक पांचवा पार्टनर ई आना चाहता है, ए बी सी तीन लोग कह रहे हैं कि ठीक है इसको ई को पार्टनर बना लो, डी ने कह दिया कि नहीं नहीं चाहिए मुझे, ये इसकी शक्ल पसंद नहीं है, ये पार्टनर नहीं बनेगा, तो बेटा नहीं बनेगा। सारे पार्टनर को एग्री होना चाहिए, और यदि ऐसा नहीं है तो पार्टनर के एडमिशन से रिलेटेड एक्सप्रेस एग्रीमेंट डीड में पहले ही पता होना चाहिए कि हाँ इस सिचुएशन में क्या होगा, तो उसके अकॉर्डिंग चलेंगे। अदरवाइज यदि एक भी पार्टनर की कंसेंट नहीं आई तो वो एडमिशन में, मतलब वो पार्टनर एडमिशन नहीं ले सकता। बोलो यहाँ तक क्लियर है? अच्छा, A partner may retire from the firm either with the consent of all the partners or in accordance with the express agreement among the partners. Same वही प्रोसेस है कि यदि कोई पार्टनर रिटायर भी होना चाहता है तो सारे पार्टनर्स की उसको अनु-, मतलब अनुमति लेनी पड़ेगी, और यदि ऐसा नहीं है तो रिटायरमेंट के रिगार्डिंग जो रूल्स में लिखा होगा डेट में उसके अकॉर्डिंग ही फॉलो करेंगे।
तो ये आपको ध्यान से देखना है कि क्या है इंपॉर्टेंस। यदि आपको सिर्फ पूछे कि इंपॉर्टेंस क्या है Partnership deed का, तो बेटे ऊपर की दो लाइन ही लिखनी है। बताओ क्या, govern the rights, duties and liabilities of each partner, then if any dispute arise in future among the partners are settle on the basis of deed. ठीक है, इंपॉर्टेंट बात ये है कि Partnership deed हो सकता है ओरल हो या रिटन हो, इसमें हमें कोई दिक्कत नहीं है। Third, in the absence of Partnership deed, in the absence of Partnership deed या डीड है बट इनके बारे में कोई चर्चा नहीं है, तो फिर interest on capital not allowed, interest on capital not allowed, partners loan not allowed, sorry interest on partners loan 6%, profit and loss का जो शेयर होगा पार्टनर के बीच इक्वल होगा, और ड्राइंग इंटरेस्ट पे, ड्राइंग पे इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। ठीक है, चलो next, registration of the firm is optional. Sir क्या Partnership deed हमने बना लिया तो फर्म की रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है या ऑप्शनल है? कहते हैं ऑप्शनल है, मर्जी है कराओ, नहीं मर्जी तो मत कराओ। ठीक है, unless otherwise agreed by the partners in the deed, firm is dissolve on the death of the partner. यदि डीड में पहले से नहीं पता, नहीं लिखा, तो Partnership में कोई एक बंदे की डेथ होती है तो डिसॉल्व हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, ये थ्योरी खत्म हो गया है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे इसकी अकाउंटिंग। Thank you.